पूरे चैप्टर डिफ्रेंस बताया गया है अब बेटा हमर को यहां पर पता है कि आजकल की जनरेशन बेटा अब ब्रिंगिंग बन रही है आजकल की बेटा कुछ भी चेंजिस अलग नहीं हो रहे हैं सबको एक ही माने देता है बट ऐसी कुछ जगे है जैसे विलेज हो गया या उस जगे हो गया बेटा वहाँ पर अभी भी इस तरीक है का वहाँ पर बहुत सारी अब ब्रिंगिंग्स है लोगों के अंदर जो गर्ल्स को बेटा हाईर स्टुडिस के लिए नहीं जाने देते हैं बॉइस को जाने देते हैं यह सारी चीज़े चलती रहती है ओके बेटा जैसे के अपनी कंट्री क्या है कंट्री ओफ डाइवर्सिटी है यहाँ पर बहुत सारे बेटा बॉइस और जो गर्ल्स है हाईर एजुकेशन के लिए राइट्स भी उन्हें बिला हुआ के उन्हें एजुकेशन मिलना चाहिए और वो जाते भी है अपनी आगे-आगे स्टुडिस के लिए बट बेटा कु और बेटा यह रीजन किसके वज़े से होता है जैसे के वहाँ पर बहुत सारी चीज़े से अपने को देखने मिलती है जहां जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन से उसके अंदर जैसे के गर्ल्स की चाइल्ड मेरेज हो गई फिर साथी साथ बेटा मोशली वूमन्स को हाईयर तो बेटा ऐसे जिंडर डिस्क्रिमिनेशन के वज़े से ही होता है अब गईर मैन और वूमन के बीच में तो यह चलता ही यह बेटा डिस्क्रिमिनेशन बट्स यहाँ पर जघ्यमरेशन आती है जो फटर जासे म्सली चनठे लेने ऑईशन बिट्वीन बेटा यहां पे बट आज कल के जनरेशन में क्या हो रहे बटा उने भी अपनी कंटरी में सेम राइट है सेम इक्वल राइट सेके वह भी अच्छे से जी सके उनको भी सारी प्रोवाइट्स तिंग्स मिल सके होगे अब बेटा अगर एक चीज है कि अगर आप पहले के टाइम पर क्या होता था बेटी होती थी तो बेटी को बेटा चेक करते थे और उसे पेट में ही मार दिया जाता था वो एक टाइम पर क्या होता था बेटा क्राइम होता था बट आज के टाइम पर बेटा वह चीज नहीं हो अब बेटा जो girls उनको higher education के लिए भी यहाँ पे बेजा जाता है बट कुछ ही ऐसी जगे है बेटा विलेजिस टाइप में जहां वहाँ पे नहीं बेजा जाता है बेटा आज का हमारा जो फर्स्ट में टॉपिक है वो क्या है upbringing of boys and the girls according to the Indian belief अब बेटा Indian belief के हिसाब से हम दिखेंगे आप बेटा upbringing boys और girls की क्या है 2001 में बेटा जब census हमारा जब बेटा चेक हुआ था तब इतना difference हुआ था बेटा जो boys और girls के बीच में age groups 0 to 6 year के जो age group का होता बेटा उसका difference between निकाला गया था तो वहाँ पर बेटा क्या होता इन इक्वालिटी आई थी obviously जब जहां पर girls बेटा काम है तो boys वहाँ पर ज्यादा ही था अब में यह reason था बेटा किसके वज़े से होता था जो फीमेल फॉसाइट के वज़े से ज़ादा होता है फीमेल फॉसाइट मतलब कि बेटा यह कि government की entric and sit for side law है उसके वज़े से बेटा it is also crime to test the gender of baby in the womb बेटा फीमेल फॉसाइट मतलब पहरे के टाइम पर लोग क्या करते थे फीमेल के अंदर क्या है चेक करा लेते अगर लड़की है तो उसे पेट में ही मार देते थे अगर लड़का होता है तो बेटा उसे रख लेते थे इस तरीके यह फीमेल फॉसाइट के वज़े से बहुत ही खराब है और आज के देम पर बेटा लौ आ चुका है कि अगर इस तरीके का कोई चीज कराता है तो उसे पनिश्मेंट मिले गई अब बेटा यहाँ पर आपको एक एक्टिविटी दिए गिये एक्टिविटी डन बाइद गर्ल्स एक्टिविटी डन ओनली बाइद अब आपको एक्टिविटी अपने टेक्सबुक में बेटा करनी है अब इसके बाद बेटा हमारा सेकंड पॉइंट है वह ट्रेडिशनल बिलीव अब हमारे लोगों का बेटा किस तरीके का ट्रेडिशनल बिलीव था वह हम देखते हैं अब बहुत सारी चीजे लोगों के रिमाग में आचलती रहती जैंडर डिस्क्रिप्शन लेके बोलते हैं कि बॉइस हैं हम स्ट्रॉंग होगे वह बॉइस सोचते गल्स नहीं बेटा आज के लिए दोनों स्ट्रॉंग है ऑके जैर मैंनी डिफ्रेंस बेटा बहुत सारे डिफ्रेंसीज आते हैं बॉइस और ग बॉइस बहुत सारे गल्स की सेफ्टी प्रोटेक्शन भी गवर्मेंट के थूँ आ रही है जैसे कि बहुत सारी LIC में policies भी आती है कि बेटा girls की आप higher education के पैसे collect कर सकते हैं और girls की हर एक चिसके safety और protection के लिए government try करी उनके लिए बेटा अलग से उनने पुरा branch बना रखी है girls के protection के लिए जैसे अपना ambulance पर 108 नमबर आता है वैसे भी गल्स के protection के लिए भी बेटा है, साथी साथ गल्स को बहुत सारी चीज़े सिखाने जैसे defense में सिखाने के लिए आपको बहुत सारी चीज़े हैं, साथी साथ आज कल की गल्स आप देखूंगे बेटा, आप नॉर्मल चीज़ों में आपको देखने नहीं मिलेगी, हर एक बार का था बैटा को यहां के अपने city के person को तो प्रॉबलम नहीं तर बट्रीच के person सोते हैं उनको बैटा प्रॉबलम माते के girl है जो इतना दूर तक जॉब कर रही है को बैटा सारी चीज़ा पसंद आती है नहीं और हमारा बेटा second topic है इन equality in the household work में सब घर के अंदर भी बेटा बेटा देखते होंगे मिया अब आप बोग कावी बेटा inequality देखी जाती है अब girls होगी तो मम्मी उसको बलतुकी चल बैटा तो जाड़ु मार पोचा मार के तो यह काम करना है बोईस होगा तक म्मिक कई बार बोईस्को नहीं बोलतीं बोईस को बहुती जा तु कई बाइफ बोईस को बहुती चाहिए तक बोके से फिरे देफ्ति बाइंक रही बेटा equal रहना चाहिए girls और boys दोनों के साथ main power है ओके यह क्या है बेटा inequality in household वाग था इसके बाद बेटा आपको यह दो table दिया गया है यह आपको क्या करना है यह आपको कुछ बेटा homework में करना है फिर बेटा इसके बाद next अमाना topic था वो क्या था women empowerment women empowerment क्या है वो हम देख लेए the task of the house is home is possible only by the women अब बेटा घर का हमें पता है कि टास्क कोई भी होता बेटा woman है तो ही हमारा घर है बेटा नहीं तो अगर आपके आज ताइम पर आज देखते होंगे कि घर में कोई woman नहीं है तो आप किस तरीके से अस्त वियस्त पुरा काम पड़ा रहता है को अच्छे से नहीं तो मम्य होती घर पर पर एक परफेक्ट एक्जाम्पल रहता है कि हाँ ये घर है घर जैसा घर बना रहता नहीं ता अगर अपने बॉइस होते क्या होते एक जोड़ी कपड़े भी टूणने हो न तो बेटा पूरी कबर्ट या अलम बी चलाती है साथ में साथ में यसात्में मैनेजमें जो बहुत सारे अलग-ालग當iri स्पोर्णेटिश लिजाती है अर चित्य हूर साथ बेटा क्या होते वोगन के पास आज के लिए खुद है सबस्वारे अबैंट न nibıkadis बना सकते हैं कर市 rhymes को बहुत सारे एक्जाम्पल से बेटा आगे हम डीटेल में पढ़ने वाले हैं कि जो में की खुद-खुद की अलग-अलग की आइडेंटी है आज करें पर बेटा वोमन्स आपको स्पोर्ट्स के अंदर देखने मिलेगी पॉलेटिक्स में स्पेस में वोमन्स हर एक रिसर्च ए बेटा हमारे वोमन्स ने अचीव किया है ऐसे के गवर्मेंट भी बहुत सारे अलग-अलग प्लानिंग करती है वोमन्स को एंक्रेज करने के लिए उनको डिफेंस सिखाने के लिए है जिससे खुद की और प्रोटेक्शन खुद कर सके अलग-अलग जगे पर अलग-अलग भी होते हैं साथी साथ गवर्मेंट ने बेटा एकर चीज चालू करी है जो स्टार्ट अप इंडिया और मेकिन इंडिया है जो यह स्कीम से यह बेटा वुमन एंपार्मेंट के लिए कि वुमन एंपार्मेंट कम हो उसके लिए हो के दो वुमन आद कि फाइनेसली असिस्ट start in industries और बेटा अगर women को बेटा industries या कुछ भी start करनी है तो भी women के लिए बेटा government अलग-अलग subsidies और वो सब कर रखी है और साथी साथ बेटा अलग-अलग organizations है जो women के empowerment पर भी काम कर रहे हैं अलग-अलग और साथ में government की भी बहुत सारी schemes है public body भी है और जात में women को help करने की भी process बहुत सारी है government की ओके साथी साथ अलग-अलग schemes होती है बेटा women empowerment की जिसके अंदर बेटा के उन्हें एक special arrangement दिया गया होता है जो बेटा girls को implement होता है और साथी साथ के उनके education भी बेटा अच्छी रहती जैसे अलग-अलग education में अलग-अलग जगे में different different बेटा जो है girls वो famous रखी है जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ जैसे प्रतिबा सिंग पार्टिल बेटा वो उन्हें बेटा honor मिला गया है और वो हमारे first woman president रह चुके हैं और उन्हें बेटा ऐसा woman leader जो honorable position मिली थी वो राजिस्तान से मिली गई है और वो किसलिए जानी जाती है वो अपनी simplicity और incentive lifestyle में अच्छी simple lifestyle के लिए जानी जाती है फिर बेटा उसके बाद इंदिरा गांधी है इंदिरा गांधी बेटा हमारी first woman prime minister है इंडिया की जो 1971 में बेटा जो हम पाकिस्तान के सामने जो हमारी लड़ाई थी उसके उंदर बेटा उनका main role था और वो ऐसा iron lady के नाम से भी जानी जाती है उसके बाद बेटा हमारी second है सुस्मा स्वाराद सुस्मा स्वाराद बेटा हमारी first foreign minister है हमारी country की ओके और बेटा ये youngest cabinet minister है हरयाना की और साथी साथ बेटा इसके बाद है लता मंगेश कर लता मंगेश कर ने बेटा 40,000 से उपर सौंग्स दिये गए हमार को और वो उसे बेटा एक टाइटल मिला गया है क्वीन ओफ मेलोडी के नाम से और उसे साथी साथ बेटा बरत रतने अवार्ड भी मिला गया है फिर उसके सब्सक्राइब कर पर इंडिया से ती और इसके बड़ नासा के टाइम पर बेटा बहुत ही जानी जाती थी इंडिया के लिए और उसके बेटा है हमारी सरीटा गायकवाडब, सरीटा गायकवाडब पेटा उन्हें сторон कंई कह से करी है और उसने साथ इसाथ बैटा इंडिया के अंदर एश्यंड गेम सोती है उसके अंदर गोल्ड मेडल भी लाक्या है और उसने बैटा हमारा इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट है वो देखेंगे बर्थ रिश्यों किस तरीके का मारा मिलियन सो पीपल यहां पर एक्रोस हमारे संसेस के अंदर काउंट होते हैं अब लास्ट हमारा संसेस था हो 2011 में काउंट किया गए तो फर्स संसेस वह बैटा 1871 के अंदर काउंट वाद है एवरी टैन यह के बाद बैटा यह जो संसेस क्या होती है बटा काउंट करती है वैसे आपको बैटा यहां पर दिया गया नीचे आपको टेबल देख सकते हो टेबल सोविंग जैन्डर रेशियो अब गुजरात के अंदर इंडिया का डिफरेंस गुजरात का 886 है और इंडिया का 914 और डिफरेंस उसका कितना है फिफ्टी ओके यह सारी चेज़े बटा बहुत रेशियो के संसेंस के अदर दीग यह वैसे बेटा जब 1901 के अंदर बिटा जब काउंट करा गया गляются गर्ल्स का तैंब घर्ल्स का रेशियो कितना है फिवत थाॉजद के अंदर 972, 1911 के अंदर 964, 1921 के 51 के अंदर 946, 1961 के अंदर 941, 1971 के अंदर 930, 1981 के अंदर 934, 1991 के अंदर 926, 2001 के अंदर 1933, 2011 के अंदर 940 था, ओके बेटा, इस तरीके का सामारा माँ पे जो डिस्क्रिप्शन जेंडर था, जो गल्स का इंक्रीज हुआ था, एस पर फीमेल के अंदर 1901 से लेकर, जेटा 2011 का अंदर हुआ था, ओके इसके अंदर decrease and increase चलता रहता था, इसके बाद study of women movements बेटा चलाएगी कि बेटा यहाँ पे जो गांधी बापो थे, उनने बेटा यहाँ पे start करा था, जो British के टाइम से ही, बेटा के जो बहुत सारी girls थी, उनको बेटा studies भी करा जाती, साथी साथ महाँ पे जो girls थी, वो बेटा ऐसा leader गुजरात की हमारी कस्तुर बाजो अलग-अलग movements में कांधी जी के साथ जूडते थे, और कांधी जी का साथ देते थे, वो भी हमारे पर क्या होता है, जो women's होती है, city area की वो एग्रेट फॉर वाटर बेटा, पानी के लिए उनको बहुत सारी problems होती है, साथ साथ सोटी सोटी problems बेटा, women's के साथ रहती रहती है, okay, many other simple important moments have been taken place, और अलग-अलग moments, women's के life में place लेती रहती है, और साथ साथ बेटा, उनको भी बहुत सारी problems face out करनी पड़ती है, okay, students, यह था हमारा chapter number 17, और यहां पर chapter number 17 हमारा over होता है, thank you students बहुत सारी